computer education जो अगले जो भाग है हमारे computer education में, हम computer education का हमारा तीसरे जो भाग चला हुआ है, आज हम पढ़ेंगे कंप्यूटर संरचना क्या है, computer architecture क्या है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात है, पिछले अध्याय में हमने पढ़ा है कि क्या आप कंप्यूटर या उसके इतिहास में के बारे में अध्ययन कर चुके हैं, सीख चुके हैं। आज का जो हमारा अध्याय रहेगा कि आप आं, इसकी आंतरिक संरचना के का बारे में अध्ययन करेंगे, जिसमें विदित है कि कंप्यूटर एक मशीन है जो यूजर से डाटा को इनपुट के रूप में ग्रहण करती है, प्रोसेस करती है तथा उसके बाद सूचनाओं को अर्थपूर्ण आउटपुट हमें प्रदर्शित करती है। और कंप्यूटर के इन सभी कार्यों करने के लिए एक विश, एक कंपोनेंट का प्रयोग नहीं किया जाता, इसके लिए अलग अलग उपकरणों का प्रयोग किया जाता है जो हमारे लिए बहुत ही आवश्यक हो आवश्यक हो जाते हैं। कंप्यूटर की संरचना कैसे की जाती है, इसके बारे में विंडोज़ को मिलाकर एक कार्य फंक्शन कार्य किए जाते हैं। भाई कहने की बात यह है सिंपल साधारण भाषा में कि हिंदी भाषा के साथ हिंदी माध्यम वाले के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण। पिछले अध्याय में हमने पढ़ा कि कंप्यूटर के उसके हिस्ट्री के उसके बारे में पढ़ लिया, कौन सी जनरेशन के कंप्यूटर है उसके मीनिंग डेफिनेशन पढ़ ली। आज हम पढ़ेंगे कंप्यूटर का आर्किटेक्चर, कंप्यूटर का जो संरचना किस प्रकार हुई है, इस अध्याय में पढ़ेंगे। ठीक है, सबसे पहले बात करते हैं कंप्यूटर की संरचना। कंप्यूटर जो होता है उसकी संरचना किस प्रकार हुई है। कंप्यूटर का आंतरिक संरचना का, का प्रयोग कई विंडोज़ के कार्य के आधार पर चार भागों में बांटा जाता है। सबसे पहले हम बात करते हैं इनपुट, इनपुट आउटपुट, मेमोरी तथा प्रोसेसिंग यूनिट। इनपुट कौन कौन से होता है हमारे? इनपुट होता माउस होता है, जो जॉयस्टिक होता है। पिछले पिछली जो यूनिट है उसमें हमने बताया कि इनपुट को अपेक्षा पिछले कौन सी कौन कौन सी ऐसे इनपुट हैं, जॉयस्टिक्स हैं। ठीक है, आउटपुट हमारे कौन से हैं, मॉनिटर है, प्रिंटर है। ये आउटपुट जो हमें बिल्कुल दिखते हैं। मेमोरी जो मेमोरी यूनिट कौन सी, रैम और रोम दो इसकी यूनिट होते हैं, स्थायी तथा अस्थायी मेमोरी होती है। प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू इसमें फंक्शंस के होते हैं। फंक्शन होने के बाद ही आपको पता चलता है कि इसमें आगे क्या है और क्या नहीं हुआ। ठीक है, अब बात करते हैं इसमें कि इनपुट में सबसे पहला जो इनपुट हमारा कीबोर्ड, कीबोर्ड हुआ। ठीक है, कीबोर्ड, जॉयस्टिक, लाइट पेन, ये सब इसके अंदर आते हैं। ठीक है, और हम अब बात करते हैं कि आउटपुट कौन है, प्रिंटर, प्रिंटर क्या है, आउटपुट है। और मॉनिटर, मेमोरी कितने प्रकार की मेमोरी तो रैम और रोम, स्थायी मेमोरी तथा अस्थायी memory, CPU central processing unit हमारा इसका भाग है। ठीक है, अब हम बात करेंगे कि इनपुट कौन से होते हैं और आउटपुट कौन से होते हैं। ये इसमें कंप्यूटर में और आउटपुट हमें कहाँ मिलते हैं, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो कंप्यूटर में सबसे पहले बात करते हैं ये इनपुट, इनपुट में कौन कौन से देखें, माउस है, जॉयस्टिक है। ये प्रोसेसिंग यूनिट होता है सीपीयू। इसमें प्रोसेस सूचना अंदर जाती है और इस सूचना अंदर जाते हैं जाके इसमें और हमें आउटपुट आउटपुट हमें मिलता है। और ये मेमोरी यूनिट को secondary memory unit, A L U arithmetical logical unit, C U central unit, इन सब में वह प्रोसेस होने के बाद इसे आगे हो जाता है। अगला पार्ट है, हम बात करते हैं इनपुट यूनिट क्या है। इन इनपुट यूनिट में हम सभी उपकरण हैं जो हमारे जो उसके कंप्यूटर के डाटा का इनपुट करने के लिए इनका प्रयोग किया जाता था। इनपुट यूनिट में कार्य कार्य निम्न प्रकार से किए जाते हैं। इनपुट यूनिट में डाटा के निर्देशों को स्वीकार कर, किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं इनपुट डाटा को एक विशेष रूप में बदलना कंप्यूटर को आसानी से समझाता है। देखिए इसमें बात बताई गई है, <clears throat> दो महत्वपूर्ण बातें हैं कि जो कंप्यूटर का इनपुट जो डाटा आगे जाके प्रक्रिया की सरलता से भेजा जाता है। इनपुट डाटा को में बदलाव कर ले कंप्यूटर को आसानी में समझ जाता है। अगले बात है, सामान्यतः इनपुट के लिए प्रयोग की जाने वाले मुख्य उपकरण कौन कौन से हैं? कीबोर्ड है, माउस है, स्कैनर है, लाइट पेन है, ऑप्टिकल ओएमआर शीट है। इनपुट कौन कौन से हमारे इनपुट हैं? कीबोर्ड है, माउस है, स्कैनर है और लाइट पेन है, ऑप्टिकल मार्क है। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं इसी का जो भाग है, हम बात करते हैं कि आउटपुट कौन कौन से होते हैं। कंप्यूटर का आउटपुट सबसे पहले बात करते हैं। आउटपुट जब वो सूचनाओं को इनपुट के माध्यम से माउस के अंदर जाते हैं तो प्रोसेसिंग होने के बाद जो हमें सूचना हमें मिलती है उसे आउटपुट कहते हैं। और आउटपुट अस्थायी, स्थायी तथा अस्थायी दोनों रूप से देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि सूचना का जो परिणाम प्राप्त करने के लिए नेक्स्ट हम बात करते हैं सूचना जो प्राप्त सूचना में उसे समझने योग्य बनाना। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं कि पर्याप्त सूचना को बाह्य रूप में प्रदर्शित करना, ये क्या कहलाता है? ये ये आउटपुट कहलाते हैं। ठीक है, अगला अच्छा सामान्यतः आउटपुट के रूप में मुख्य रूप कौन से? मॉनिटर और प्रिंटर ही मुख्य आउटपुट माने जाते हैं। ठीक, नेक्स्ट हम बात करें memory memory unit memory unit में हम क्या दिखाएँगे? इसमें कंप्यूटर की यूनिट की मेमोरी सिस्टम की वह इकाई है जिसमें इनपुट यूनिट के द्वारा इनपुट को डाटा में प्रोसेसिंग करता था। पहले प्रोसेसिंग के दौरान तथा दूसरी प्रोसेसिंग के अस्थायी स्टोर करके रखते हैं और हम कंप्यूटर को के डाटा को फॉलो देखते हैं और इनपुट के द्वारा जो किए जाते प्रवेश करते हैं उसे प्रोसेसिंग से पहले ही प्रोसेसिंग के बाद कंप्यूटर की मेमोरी को स्थायी तथा अस्थायी स्टोरेज रहता है जो डाटा प्रोसेसिंग आउटपुट के लिए प्रयोग किया जाता है।
इस प्रकार जो कंप्यूटर की मेमोरी होती है वो मेमोरी डाटा को प्रदर्शित करने करने के लिए आउटपुट यूनिट में भेज दिया जाता है। प्रोसेसिंग यूनिट क्या होती है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। कंप्यूटर प्रोसेसिंग यूनिट का संबंध सभी ऑपरेशन प्रोसेसिंग यूनिट द्वारा ही किए जाते हैं, जैसे गणितीय तार्किक की क्रिया जो क्रियाएं होती हैं और का करना तथा कंप्यूटर के अन्य इकाइयों को नियंत्रण करना, ये सभी जो कार्य हैं कंप्यूटर के सिस्टम के जिस भाग में किए जाते हैं उसे कहते हैं सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कहा जाता है। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट मानव शरीर में जिस प्रकार सोचने से विचारने की जो क्रिया करने के या नियंत्रण करने के से संबंधित हैं और इस सभी क्रियाएं मस्तिष्क द्वारा की जाती हैं और उसी प्रकार सिस्टम यूनिट में भी क्रियाएं होती हैं जो सूचनाओं को प्राप्त करती हैं। इसमें arithmetical A L U arithmetic logical unit होती है, सी यू कंट्रोल यूनिट यूनिट होती है, रजिस्टर काउंटर रजिस्टर काउंटर होता है मुख्य रूप से दो भागों में होते हैं, अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट और कंट्रोल यूनिट होते हैं। ठीक है, ये इसके सेंट्रल यूनिट के प्रोसेसिंग के बारे में हमें बताया गया है। अगला जो भाग इसी का जब बनेंगे कि अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट होती क्या है, इसका मुख्य कार्य क्या है। अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट मुख्य रूप से A L U arithmetical logical unit है, ये सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का भाग होती है। ठीक है, सेंट्रल प्रोसेसिंग जो कंप्यूटर के सिस्टम की वास्तविक गणनाएँ करता है और ए एल यू द्वारा गणितीय क्रियाओं करते समय डाटा निर्देशन का मुख्य रूप से मेमोरी अर्थमेटिकल के बीच में प्रयोग करते हैं। मुख्य प्रोसेसिंग के दौरान मुख्य रूप से अस्थायी माना जाता है और ऐसा एवं पकड़ आवश्यकता पकड़ के पकड़ने पड़ने पर ही अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट को में भेज दिया जाता है। ठीक है, कंट्रोल यूनिट वह कंट्रोल यूनिट वह इकाई है जो कंप्यूटर के जो सिस्टम होते हैं उसका नियंत्रण करने के लिए कंट्रोल यूनिट में प्रोसेसिंग यूनिट के निर्देश द्वारा की जाती हैं। उसी के अनुसार सिंगल सिग्नल जारी किए जाते हैं और इसी कारण इकाइयों के एग्जीक्यूट कर पाती हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम होता है नम कंप्यूटर न तो मानवीय भाषा के डाटा को समझता है और न ही मानवीय भाषा की गणना कर सकता है। कंप्यूटर सभी कार्य एक विशेष करेक्टर के कोड के फॉर्म के रूप में करता है, जिसे कंप्यूटर के इनपुट तथा आउटपुट इंटरफेस की आवश्यकता होती है। अतः ये जानना आवश्यक है कि नया सिस्टम जो नया सिस्टम है क्या है और कंप्यूटर का जो नंबर है वो कन्वर्जन किस प्रकार से किया जाता है, इस बारे में बात करेंगे। अगला जो भाग भाग रहेगा हमारा गणना से संबंधित है कि।
गणना से संबंधित डेसिमल्स नंबर का प्रयोग करते हैं और इसका बेस दस होता है, ठीक है। दस दस अंक संख्या होती है, जीरो से नाइन तक होती है, one two three five six seven nine nine और जीरो, ठीक है। और अगला इसी का जो भाग है, बाइनरी सिस्टम क्या होता है, कंप्यूटर में पूछा जाता है बाइनरी सिस्टम क्या होता है। बाइनरी सिस्टम कंप्यूटर का कार्य करने का एक बाइनरी नंबर होता है, इसका आधार दो होता है तथा इसलिए इसमें केवल दो ही संख्या होती हैं, जीरो और एक। इनके में इनकी बिट कहा जाता है, जीरो और दो को, सॉरी जीरो और एक को इसको क्या कहा जाता है, इसको बिट के कहा जाता है। बिट किसे किसे कहा जाता है, जीरो और दो, जीरो और एक को बिट कहा जाता है। अब नेक्स्ट हम बात करें ऑक्सल नंबर सिस्टम क्या होता है। ऑक्सल नंबर सिस्टम होता है, ऑक्सल नंबर सिस्टम जीरो से आठ तक संख्या होती है। आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि बिट क्या होती है, तो बिट होती है जो बिट की संख्या कितनी होती है, जीरो और एक होती है। और ऑक्सल नंबर क्या होता है, ऑक्सल नंबर का मतलब होता है जीरो से सात तक, अर्थात आठ संख्या होती हैं। और इन इनमें तीन बाइनरी बिट्स के समूह में डिजिट को प्रदर्शित करता था। इसी के साथ जो ऑक्सल नंबर होता है वो विभिन्न स्थान पर बिट के समूह में प्रदर्शित करता है। अब बात करते हैं, जैसा कि हम जानते हैं कि कंप्यूटर किसी भी कार्य करने की चार क्रिया होती हैं, अंतः समान में चार क्रिया होती हैं जो सीपीयू के द्वारा प्रोसेस आउटपुट का उपकरणों की सहायता से प्रदान करती हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो कंप्यूटर की, ये बड़ा इंपॉर्टेंट एग्जाम में कई बार पूछा जा कि पूछा जाए कि कंप्यूटर मेमोरी का मापन की इकाइयाँ कौन कौन सी होती हैं। कंप्यूटर डेसिमल्स नंबर नहीं समझता, इसलिए उसे समझने के लिए बाइनरी नंबर की आवश्यकता होती है, जिन बाइनरी नंबर को बिट कहा जाता है। अच्छा, नेक्स्ट हम बात करते हैं कंप्यूटर मेमोरी को बिट को कैसे मापा जाता है, इसका वर्णन करें। जीरो और वन इसको बिट कहा जाता है। आठ बिट में एक बाइट होती है और एक सौ एक हज़ार चौबीस बाइट में एक किलो बाइट होती हैं और एक एक हज़ार एक के बी होता है, एक मेगा बाइट होता है और एक एक हज़ार चौबीस मेगा बाइट को एक गीगा बाइट भी कहा जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं एक हज़ार चौबीस जी बी बराबर है एक टेराबाइट। तो मेरे प्यारे साथियों भी आपने पढ़ा कंप्यूटर स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ा है, उसका स्ट्रक्चर क्या था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों से शेयर करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।